सो, दोस्तों मैं आज के इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूं एक Best Loan Application के बारे में, जो कि आप इस एप्लीकेशन से बिना किसी इनकम प्रूफ के जो है आप लोन ले सकते हैं। अगर आपको इमरजेंसी में लोन की ज़रूरत है और अगर आपको कहीं भी से नहीं मिल रहा है, यानी कि किसी एप्लीकेशन से आप ट्राई कर रहे हैं और आपको इमरजेंसी में लोन अप्रूव नहीं हो रहा है, तो मैं आपको जो एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूँ वो हंड्रेड परसेंट वर्किंग है और इस एप्लीकेशन में जो है आपको इंस्टेंट जो है लोन अप्रूव हो जाएगा बिना किसी इनकम प्रूफ के। तो अगर आपको लोन की नीड है तो आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो इसके लिए जो है आपको सबसे पहले अपने मोबाइल के गूगल प्ले स्टोर को ओपन करना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है एन ए भी आई नाभी। जैसे ही आप नाभी सर्च करेंगे तो आपको नाभी का ऑफिशियली ऐप दिख जाएगा। तो आपको सबसे पहले इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है, जो कि इस एप्लीकेशन का जो डाउनलोड है टेन मिलियन प्लस है। एंड रेटिंग की बात की जाए तो देख सकते हैं चार पॉइंट तीन का रेटिंग है, जो कि काफ़ी अच्छा रेटिंग है। अगर आप लोन लेने से पहले इस एप्लीकेशन के बारे में कुछ और जानना चाहते हैं तो आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और उसके बाद जो है आप नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा अबाउट दिस ऐप, तो आप इस पर क्लिक करेंगे और उसके बाद जो है आपको इस एप्लीकेशन के बारे में काफ़ी सारे जानकारी आपको मिल जाएंगे। जैसे कि आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इस एप्लीकेशन का जो है टर्म ऑफ कंडीशन क्या है, इस ये एप्लीकेशन जो है कितने तक का लोन प्रोवाइड करता है वो भी यहाँ पे लिखा हुआ आ जाता है, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पे एग्जांपल दिया हुआ है कि ये एप्लीकेशन जो है अप टू बीस लाख रुपए तक जो है ये एप्लीकेशन लोन प्रोवाइड करता है। और इस एप्लीकेशन में जो है हंड्रेड परसेंट डिजिटल प्रोसेस है, देख सकते हैं हंड्रेड परसेंट डिजिटल प्रोसेस, यानी कि जो है आपको किसी भी तरीके का फिजिकल प्रोसेस करने की ज़रूरत नहीं है। और instant money transfer to your bank account, यानी कि आपके बैंक अकाउंट में इंस्टेंट ट्रांसफर हो जाएगा जितना भी लोन अमाउंट आपको अप्रूव होगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एग्जाम्पल दिया हुआ है कि अगर आपको जो है फिफ्टी थाउजेंड का लोन अमाउंट अप्रूव होता है तो आपका जो लोन का समय बनेगा बारह महीने के लिए और एनुअल इंटरेस्ट यहाँ पे लिखा हुआ है और आपका ईएमआई कितना होगा वो भी यहाँ पे लिखा हुआ है। तो आप कुछ इस तरीके से जो है यहाँ पे इसे पढ़ सकते हैं। बट अगर आपको लोन लेना है तो इसके लिए आपको सबसे पहले इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है और डाउनलोड करने के बाद यहाँ पे ओपन का ऑप्शन दिख जाएगा, ओपन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप ओपन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे मोबाइल नंबर सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पे मोबाइल नंबर को सिलेक्ट करना है कि आप किस मोबाइल नंबर से इस एप्लीकेशन में अकाउंट बनाना चाहते हैं। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे गेट ओटीपी का ऑप्शन दिख जाएगा, इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी रिसीव हो जाएगा, तो आपको यहाँ पे ओटीपी डिटेक्ट हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे थोड़ा देर वेट करना है। उसके बाद जो है आप इस एप्लीकेशन के होम पेज पे आ जाएंगे। तो अब यहाँ पे लोन लेने के लिए आपको करना क्या है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा कैश लोन, तो आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ आ जाएगा loan approval in just two minute, यानी कि दो मिनट के अंदर अंदर जो है आपका लोन अमाउंट अप्रूव हो जाएगा। बस आपको कुछ ही डिटेल आपको फिलअप करना है। जैसे कि सबसे पहले आपको अपना बेसिक डिटेल्स कंप्लीट करना है, जिसमें आपको नाम एंड डेट ऑफ बर्थ आपको फिलअप करना है। उसके बाद जो है वर्क डिटेल्स का ऑप्शन है, तो आपको एम्प्लॉयमेंट टैब आपको सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद जो है आपको बैंक डिटेल जो है आपको डालना है, जो भी आपका बैंक डिटेल है। उसके बाद आपको केवाईसी कंप्लीट करना है और आपके बैंक अकाउंट में पैसा ट्रांसफर हो जाएगा, जो कि बिल्कुल जो है सिंपल है। बस आप दो मिनट में इस एप्लीकेशन से लोन ले सकते हैं। तो आपको करना क्या है, नीचे एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा, देख सकते हैं गेट स्टार्ट, तो आपको गेट स्टार्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको बेसिक डिटेल्स कंप्लीट करने का ऑप्शन आ जाएगा, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं बेसिक डिटेल्स। तो बेसिक डिटेल्स में आपको सबसे पहले आपको अपना फुल नेम फिलअप करना है जो आपके पैन कार्ड पे है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ फिलअप करना है, जो डेट ऑफ बर्थ आपके पैन कार्ड पे है। और यहाँ पे आपको पैन नंबर फिलअप करना है, जो भी आपका पैन कार्ड का नंबर है। और उसके बाद जो है आपको नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, नेक्स्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको वर्क डिटेल्स कंप्लीट करने का ऑप्शन आ जाएगा, तो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं वर्क डिटेल्स। तो वर्क डिटेल्स में आपको सबसे पहले सिलेक्ट करना होगा एम्प्लॉयमेंट टैब में कि आप सैलरीड पर्सन है या आप सेल्फ एम्प्लॉय है या आप कोई अदर काम करते हैं, इनमें से जो है आपको कोई भी एक ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। उसके बाद जो है यहाँ पे मंथली इनकम डालने का ऑप्शन मिल जाता है, तो यहाँ पे आपको अपना मंथली इनकम डालना है। जैसे कि हम यहाँ पे थर्टी थाउजेंड डाल दिए तो आप जो चाहे डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद जो है आपको नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, नेक्स्ट पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपका लोन अमाउंट अप्रूव हो जाएगा। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं हमको यहाँ पे पचपन हज़ार रुपये का लोन अमाउंट अप्रूव हुआ है। और आप स्क्रीन पे देख सकते हैं लिखा हुआ है जीरो प्रोसेसिंग फ़ी, यानी कि जो है आपको इस एप्लीकेशन में प्रोसेसिंग करने का जो है कोई भी फी नहीं लगता है, जीरो प्रोसेसिंग फ़ी लिखा हुआ है। और देख सकते हैं हमको यहाँ पे जो है फिफ्टी फाइव थाउजेंड का जो है लोन अमाउंट अप्रूव हो चुका है। और यहाँ पे ई एम आई भी लिखा हुआ आ जाता है कि कितना का ई एम आई बना है और कितने महीने के लिए बना है और कितना इंटरेस्ट है टोटल यहाँ पे लिखा हुआ आ जाता है। अगर आपको जो है इससे कम अमाउंट लेना है तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा एडिट ऑफर, देख सकते हैं इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इसे कम भी कर सकते हैं। अगर मान लीजिए अगर आपको ज़्यादा अमाउंट की ज़रूरत नहीं है और आपको लोन अमाउंट ज़्यादा अप्रूव हो गया है तो आप यहाँ पे कुछ इस तरीके से कम कर सकते हैं। जैसे कि आप चाहे तो थर्टी थाउजेंड का जो है भी यहाँ पे लोन ले सकते हैं, यानी कि अगर आपको तीस हज़ार रुपये की ज़रूरत है तो आप कुछ इस तरीके से यहाँ पे तीस हज़ार रुपया सेलेक्ट करेंगे और इस तरीके से लोन ले सकते हैं। और यहाँ पे आपको दिख जाएगा कि कितने महीने के लिए आपका बना है, तो देख सकते हैं यहाँ पे चौबीस मंथ के लिए यहाँ पे लिखा हुआ है और कितना ई एम आई बना है तो लिखा हुआ आ जाता है सत्रह सौ रुपया ई एम आई बनेगा चौबीस मंथ के लिए। और आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से जो है कम भी मतलब ई एम आई भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। यानी कि अगर आपको जैसे आप लोन अमाउंट कम ज़्यादा किए हैं इसी तरीके से आप जो है महीने का भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि हम एक साल के अंदर ही इसे रीपेमेंट कर देंगे तो आप कुछ इस तरीके से एक साल भी कर सकते हैं।
और यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा व्यू ईएमआई कैलेंडर, तो आप इस पर क्लिक करके आप अपना जो है ईएमआई डेट यहाँ पे देख सकते हैं कि कितने कितने तारीख को कितना ईएमआई कटेगा वो आपको यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा। तो आपको कुछ इस तरीके से सारा डिटेल को आपको वेरीफाई कर लेना है। और उसके बाद जो है आपको नीचे एक ऑप्शन मिल जाएगा, देख सकते हैं ओके गो इट, तो आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको बैंक डिटेल ऐड करने का ऑप्शन आ जाएगा, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहले लिखा हुआ है बैंक डिटेल्स। तो बैंक डिटेल्स में आपको सबसे पहले यहाँ पे सर्च योर बैंक, तो बैंक का नाम सर्च करना है कि कौन से बैंक में आपका अकाउंट है, किस अकाउंट में पैसे आप लेना चाहते हैं। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे एफएससी कोड डालना है, एफएससी कोड आपके बैंक पासबुक पे मिल जाएगा। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे अकाउंट नंबर डालना है, जो भी आपका बैंक अकाउंट नंबर है। और उसके बाद जो है आपको नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, नेक्स्ट पे क्लिक करना है। और जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे आपको केवाईसी कंप्लीट करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो केवाईसी कंप्लीट करने में बस आपको आधार कार्ड डिटेल डालना है। उसके बाद जो है आपका कॉल नाभी कस्टमर केयर कनेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आपसे कुछ डिटेल पूछे जाएंगे, जैसे कि जो भी डिटेल आप फिलअप करेंगे वही डिटेल आपसे पूछे जाएंगे। और उसके बाद जो है आपका अमाउंट, जितना भी अमाउंट आपको अप्रूव हुआ होगा उतना अमाउंट जो है आपके बैंक अकाउंट में इंस्टेंट ट्रांसफर हो जाएगा, ज़्यादा समय नहीं लगता है।
सो इस तरीके से जो है आप इस एप्लीकेशन से बिना किसी इनकम प्रूफ के आप लोन ले सकते हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, bye.